हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं bollywood gupshup और आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। bollywood gupshup में आज क्या है खास, चलिए डालेंगे नजर। बिग बॉस 13 की बबली गर्ल Shehnaaz Gill आजकल काफी सुर्खियों में है। आजकल शहनाज अपनी तस्वीरों से, अपने बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन से लोगों को इम्प्रेस कर रही है। अब अपने लेटेस्ट वीडियो में Shehnaaz Gill ने एक कश्मीरी लड़की के लुक में दर्शकों को काफी इम्प्रेस किया। Shehnaaz Gill ने प्रीति जिंटा और ऋतिक रोशन की फिल्म मिशन कश्मीर का पॉपुलर गाना बुमरो बुमरो पर शानदार डांस किया। शहनाज ने इस गाने को कश्मीर की वादियों में शूट कर चार चांद लगा दिए हैं। Bigg Boss contestant Rahul Vaidya ने नेशनल टेलीविजन पर दिशा परमार के सामने शादी का प्रपोज रखने के बाद सबके सामने अपने रिलेशन को कंफर्म किया था। दोनों के प्यार और शादी को लेकर अब तक कई अटकलें लगाई जा चुकी हैं, लेकिन सोर्सेज की माने तो राहुल वैद्या जून में दिशा परमार के साथ सात फेरे लेने वाले हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक राहुल वैद्या की मां ने गीता वैद्या ने बेटे की शादी को लेकर खुलासा किया है। उन्होंने बताया कि जून में दोनों शादी के लिए तैयार हैं। एक्ट्रेस Sunny Leone मुश्किलों में फंसती नजर आ रही हैं। केरल में अपने परिवार संग छुट्टियां एंजॉय कर रही सनी पर 29 लाख के फ्रॉड का एक गंभीर आरोप लगा है। इस सिलसिले में केरल क्राइम ब्रांच ने एक्ट्रेस से पूछताछ भी की है। बता दें बता दें पेरम्बवूर के इवेंट कोऑर्डिनेटर are Shiyas ने Sunny Leone पर आरोप लगाया है कि एक्ट्रेस ने साल 2016 से 12 इवेंट्स के 29 लाख रुपए लिए हैं। बिग बॉस 14 में बतौर चैलेंजर घर में एंट्री करने वाली राखी सावंत घर की सबसे स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट मानी जा रही हैं। वो अपने entertainment से फैंस के दिल जीत रही हैं। शो में वो अक्सर अपने मिस्टीरियस पति रितेश के बारे में कई खुलासे करती हुई भी नजर आई। इतना ही नहीं, वो शो में अपने EX बॉयफ्रेंड अभिषेक अवस्थी को बीच में घसीट चुकी हैं और अपने ब्रेकअप के बारे में बता चुकी हैं। हाल ही के एपिसोड में राखी सावंत ने अभिषेक के साथ हुए ब्रेकअप की वजह का खुलासा किया। राहुल वैद्य से बात करने के दौरान राखी सावंत ने कहा कि अभिषेक ने उन्हें धोखा दिया है और उसके साथ साथ उनकी दोस्त के साथ भी रिलेशन में रहे और ऐसा कई बार हुआ। इस सब के बाद अभिषेक ने राखी के आरोपों पर रिएक्ट करते हुए कहा कि उसने जो कुछ कहा है वो एकदम गलत है। अक्सर हमने देखा है कि फिल्मी सितारे अपनी आने वाली फिल्मों के लिए काफी जी तोड़ मेहनत करते हैं ताकि दर्शकों को उनकी फिल्म काफी पसंद आए। अब तापसी पन्नू भी अपने आने वाली फिल्म शाबाश मिठू की शूटिंग के दौरान काफी पसीना बहा रही हैं। हाल ही में एक्ट्रेस ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट स्टोरी पर दो फोटो शेयर की, जिसमें वो अपनी अपकमिंग फिल्म को लेकर प्रैक्टिस करती हुई नजर आई। तापसी पन्नू अब क्रिकेटर की भूमिका निभाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। ये फिल्म टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर मिताली राज के जीवन पर आधारित बायोपिक है।
आजकल जहां देखो सिर्फ और सिर्फ हर जगह बिग बॉस की चर्चा है और हो भी क्यों ना, आखिर फैंस को इस शो का साल भर से इंतजार जो होता है। लेकिन बिग बॉस के इस सीजन में घर के बाहर हो चुके एजाज खान एक बार फिर से घर में एंट्री लेने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। एक इंटरव्यू में एजाज खान ने बात करते हुए खुलासा किया। उन्होंने कहा कि शो में वो दोबारा एंट्री लेने वाले हैं और वो इस सीजन में ट्रॉफी जीतने के पूरे हकदार हैं। बता दें, शो में एजाज पवित्रा की वजह से काफी सुर्खियों में थे। दरअसल दोनों ने शो पर ही एक दूसरे को लेकर अपने प्यार को कन्फेस किया था। bollywood gupshup में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।